नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका हार्दिक हार्दिक स्वागत है हमारे YouTube channel Digi Seva पे। दोस्तों, अगर आप यूटीआई से Ayushman Card बनाते हैं और जब भी उसे डाउनलोड करने का प्रयास करते हैं तो आपको एक Glitch एरर मिलता है, यानी कि आपको एक मैसेज पॉपअप में अपीयर होता है कि we are caught in a glitch, please try after some time, और आपका Ayushman Card download नहीं हो पाता। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको इस प्रॉब्लम का Solution बताएंगे जिससे आप आसानी से किसी भी स्टेट या किसी भी अदर पर्सन या एजेंसी से बनाया गया Ayushman card free of cost download कर पाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि हमारे अपकमिंग वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके।
तो दोस्तों, सबसे पहले हमें UTI Ayushman के इस होम पेज पे चले जाना है। यहाँ पर हम यूज़र लॉगिन पे क्लिक करेंगे और उसके बाद यूज़र आईडी और पासवर्ड जो कि, अ, हमारी ईमेल आईडी होती है उसे हम डालेंगे, पासवर्ड डालेंगे। Then ये पेज आएगा तो जिसमें हमें सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। हमारे रजिस्टर्ड Mobile number पे ओटीपी आ जाता है, उस ओटीपी को हम यहाँ पर फिल करके वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद हमारा ये पोर्टल लॉगिन हो जाता है और कुछ इस तरह से दिखाई देता है। नेशनल हेल्थ अथॉरिटी में हमें क्लिक करना है। अब हम यहाँ पर अप्रूव्ड कार्ड की लिस्ट देखेंगे, जो कार्ड हमने बनाए हुए हैं। मैं यहाँ पर दिसंबर 1 से 16 तारीख तक के जो भी कार्ड हैं जो अप्रूव हैं उनकी लिस्ट देखना चाहूँगा। तो हमने वो डेट और डाल दिया है और सबमिट बटन पे क्लिक किया तो आप देख सकते हैं कि ये सारे कार्ड अप्रूव्ड हो चुके हैं। अगर हम इसे डाउनलोड करने का प्रयास करें तो we are caught in a glitch, please try after some time, कुछ इस तरह से मैसेज हमें दिखाई देते हैं। हम बारी-बारी से अलग-अलग, अ, कार्ड को प्रिंट करने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन सब में सेम इशू है, सेम मैसेज आपको दिखाई देता है। तो इसके Solution के लिए हम सर्च बेनिफिशरी में जाएंगे। यहाँ पर हम जो चेंज स्टेट का ऑप्शन है, अब यहाँ पर हमें ड्रॉप डाउन में से ब्राउज करते हुए तेलंगाना स्टेट को सेलेक्ट करना है और ओके पे क्लिक करना है, तो हमारा स्टेट चेंज हो जाएगा। जिसके बाद आप अपने डैशबोर्ड पे एक नया ऑप्शन प्रिंट golden card का देखेंगे। अब आपको इस ऑप्शन पे यानी इस लिंक पे प्रिंट golden card पे क्लिक करना है। यहाँ पर आप देखेंगे कि आपको यहाँ पर भले ही आपने तेलंगाना स्टेट सेलेक्ट किया है, लेकिन आपको बाकी भी स्टेट सेलेक्ट करने के ऑप्शन मिल जाते हैं। आप अपने स्टेट को सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर सर्च पैरामीटर में आप Mobile number, फैमिली आईडी या एसईसी डाटा को डाल के और अपने, अ, कार्ड को सर्च कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने Mobile number इंटर किया और उसके बाद सर्च किया तो आप देख सकते हैं कि इस Mobile number से जो भी, अ, संबंधित Ayushman Card है वो दिख गया है। इसे हम प्रिंट कार्ड पे क्लिक करेंगे तो ईज़िली बिना किसी पेमेंट के ये डाउनलोड हो जाता है और आप देख सकते हैं कि हमारा पीडीएफ फॉर्मेट में, अ, Ayushman Card download हो चुका है। एक दूसरा ऑप्शन भी है प्रिंट पीवीसी कार्ड, उसमें भी हम जब क्लिक करते हैं तो हमें सेम Ayushman card पीडीएफ फॉर्मेट में मिल जाता है।
दोस्तों, मध्य प्रदेश के केस में हम ज़्यादातर अपने ayushman card को फैमिली आईडी या समग्र फैमिली आईडी से सर्च कर सकते हैं। तो हम वापस इस ऑप्शन का यूज़ करते हुए जो पैरामीटर है हम फैमिली आईडी वाला सेलेक्ट करेंगे और उस बंदे का जिसे हमें ayushman card download करना है उसके हम फैमिली आईडी डालेंगे। तो आप देख सकते हैं कि उस फैमिली के सारे मेंबर्स का ayushman card आपके सामने, भले ही वह ayushman card उसने हॉस्पिटल में बनवाया हो, रोज़गार सहायक की आईडी से बनवाया हो या फिर सीएससी के पोर्टल से बनवाया हो। तो इस तरह से आपने जो ayushman card नहीं बनाए हैं उसे भी ईज़िली बिना किसी चार्ज के, बिना किसी कॉस्ट के डाउनलोड कर सकते हैं इस मेथड के द्वारा। तो अगर आपके भी यूटीआई आयुष्मान वाली आईडी में इस तरह Glitch वाला एरर आ रहा है तो आप प्रिंट golden card का ऑप्शन आसानी से इस मेथड के द्वारा इनेबल कर सकते हैं।
तो दोस्तों, इस तरह से आप आसानी से mobile number, family ID, pmjay या SECC data से ayushman card को सर्च करके किसी भी एजेंसी, किसी भी स्टेट और किसी Other पर्सन के द्वारा बनाया गया Ayushman card free of cost download कर सकेंगे। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और अपने दोस्तों के बीच शेयर करना मत भूलें। मैं फिर मिलता हूँ किसी नए topic के साथ। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।